दोस्तों आपने आसपास बहुत से डॉग देखे होंगे जो की अलग लग रंग ब्रीड के सबन्दित हरकते हैं क्या आपने ऐसा डॉग देखे हैं जिनके लंबाई इनसानों से भी जादा है क्या आपने ऐसे डॉग को देखा चाते हैं जो अकेले ही एक कार को की सकता है और क्या आप उस डॉग से रूब रूब होना चाते हैं जिसे हमें इनसानों को भी खतरा है अगर हाँ हमारे साथ इस वीडियो को एंड तक बने रहें क्योंकि इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसे ही खतरनाक शक्तिसाली जान लेवा डॉग से मिलवाने वाले हैं जिने कई देशों ने बैंड कर दिया है तो आईए वीडियो शुरू करते हैं नमबर वन पर है टर्किश कैंगल अगर आपको डॉग को साथ खेलना उनको तंक करना पसंद है तो ये आप किसी भी डॉग के साथ करिए पर गलती से ऐसा मजाक अंगल से मत करिए ये मजाक आपकी जिन्दिगी का आकरी मजाक भी बन सकता है जी हाँ दोस्तों मैं ऐसा इसे लिए बोर रहा हूं क्योंकि कैंगल की काटने की शक्ति किसी भी लाइन और बाग से भी ज़ादा होती है इसके दांत बहुत ही शार्प होते है जिसकी वरसे ये बाग से भी बहादी से लड़ते है और उसे बराबरे की तक्रिद देते है कर दिया गया है यह डॉक्स बहुत ही वफदार और खतरना गार्स डॉग होते हैं यह आपको घर प्रॉफटी की रखवाली ही अच्छे से करते हैं और अगर गलती से कोई इनसान अंजान को इनके एरिये में आ गया तो खेर नहीं है इनकी लंबाई की बात करें तो यह डॉक् फाइट फाइव बीटर लंबे होते हैं अगर आप इनको अपना पैट बनाने की सोच रहे हो तो इनको गार से पालने से पहले अपने घर में दुवारों की और पर भी फिशिंग उचे करवाले वारना यह डॉव आपको गार से ही बार मिलेंगे कैन कार्सों की ब्रीड साब से अच्छी बात यह है कि यह अपने दुश्मन से बहुत ही बादरी से लड़ते हैं अबर थाट पर है बेल्जियम मेल नॉइस सिर्फ बेल्जियम रीड्स के ही डॉग ही है जो आपनी आगे वाले पैरों पर खड़े हो सकते हैं बिजली की तारों पर चल सकते हैं और यह बड़े डॉक्स माने जाते हैं इनके 6 महिने का पपी की लंबाई 80 cm होती है पर एक अडल्ट डॉक की लंबाई दो मिटर होती है एक साल के अलवाई डॉक का बजण लगवग सतर किलोग्राम तक होता है जो की इनसान के बज़न के बराबर होता है अलवाई डॉक्स इतने त आक्तवर होते हैं यह की अकेली कार को भी खीश सकते हैं